अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस पर भारतीय जनता पार्टी तमाम मदरसों में योगा कराने जा रही है, लेकिन इसको लेकर सपा सांसद Shafikur Rehman ने बड़ा बयान दिया और उन्होंने कहा है कि सरकार नहीं चाहती कि मदरसे के अंदर बच्चों को तालीम हासिल हो। हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद है UTTAR Pradesh सरकार में मंत्री हैं दानिश आजाद अंसारी। एक बड़ा प्रयास आप लोग करने जा रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय में योग कराने का, लेकिन सपा सांसद जो Shafikur Rehman है वो अनर्गल बयानबाजी कर रहे हैं।
देखिए, सपा के नेताओं का एकमात्र एजेंडा होता है कि किस तरीके से अनर्गल बयानबाजी करके समाज का ध्यान भटकाएं और किस तरीके से अपनी राजनीतिक रोटियों को सेकें। आज अगर जो जिस मदरसे की बात Samajwadi party के नेता कर रहे हैं, तो तमाम मुसलमान ये जानता है कि 2012 से लेके 2017 तक जब Samajwadi party का शासनकाल था तो कितनी बुरी स्थिति उन मदरसों की Samajwadi party ने कर रखी थी। वहां पर तालीम के नाम पे कुछ नहीं होता था, वहां पर बच्चों के एम्पावरमेंट और एजुकेशन के नाम पे कुछ नहीं होता था। केवल मदरसों को राजनीति का एक अड्डा बनाने का काम Samajwadi party के नेताओं ने किया। लेकिन UTTAR Pradesh की योगी सरकार ने 2017 के बाद से सुनिश्चित किया कि मदरसों के तालीम को बेहतर बनाने का काम, मुस्लिम मदरसों में कौन जाता है, सबसे बड़ी समझने की बात यह है, आम मुस्लिम परिवार का बच्चा मदरसों में पढ़ने जाता है, तो वो आम मुस्लिम परिवार के बच्चे को अच्छी शिक्षा मिले, ये योगी सरकार ने अपनी जिम्मेदारी को समझा और अपनी जिम्मेदारी को समझते हुए हमारे मुख्यमंत्री yogi adityanath जी ने कहा कि मदरसों में दीन इस्लाम भी पढ़ाया जाए और मदरसों में साइंस, मैथ्स, कंप्यूटर जैसे आधुनिक शिक्षा भी दी जाए। और आज देखिए 2017 से लेकर अब तक हमने मदरसों के ढांचे को और मजबूत करने का काम किया है, मदरसों को बुलंदी की तरफ और आगे ले जाने का काम किया है। आज मदरसे में पढ़ा बच्चा दीन इस्लाम भी पढ़ता है, मैथ, साइंस, कंप्यूटर जैसे आधुनिक शिक्षा लेके समाज के मुख्यधारा से जुड़ रहा है। तो इस बात से Samajwadi party के नेता परेशान है कि किस तरीके से आम गरीब मुसलमान का बच्चा ये पढ़ लिख के समाज के मुख्यधारा से जुड़ रहा है, क्योंकि ये लोग नहीं चाहते, Samajwadi party के नेता नहीं चाहते कि मुस्लिम समाज मुख्यधारा में आए, मुस्लिम समाज एजुकेशन की बात करे। वो Samajwadi party का एकमात्र एजेंडा है कि मुसलमानों को केवल वोट बैंक बनाया जाए, वो चुनाव के समय उनका वोट लिया जाए और वोट लेके सत्ता का सुख हासिल करके मुसलमानों को विकास से पीछे रखा जाए।
अच्छा, उन्होंने ये भी कहा है कि सरकार जो है उनकी तालीम में रुकावट पैदा करना चाहती है। आप तो खुद ही एक मुस्लिम मंत्री भी हैं, आपको ऐसा क्यों लग रहा है कि Samajwadi party को क्यों तकलीफ हो रही है कि जो मुस्लिम समुदाय है वो भारी मात्रा में भारतीय जनता पार्टी से जुड़ रहा है, इनको कोई डर सता रहा है?
देखिए, मैं क्या जैसा क्या बताया कि जिस मुस्लिम समाज को Samajwadi party ने केवल वोट बैंक समझा और वोट बैंक की दृष्टि से देखा, आज वो मुस्लिम समाज हमारी modi सरकार और योगी सरकार की योजनाओं से लाभ लेके तरक्की की तरफ आगे बढ़ रहा है। और अगर ये ये मेरा दावा नहीं है, आप देखिए, चाहे लोकसभा का उपचुनाव हुआ हो आजमगढ़ रामपुर, या विधानसभा का उपचुनाव हुआ हो रामपुर में या हमारे स्वार में, या अभी 2023 का निकाय चुनाव हुआ हो, हर चुनाव में मुस्लिम समाज ने आगे बढ़ के भारतीय जनता पार्टी को वोट दिया खुले मन से, खुले दिल से, और इस बात से Samajwadi party इस चिंतित हो चुकी है। वो चिंतित इसलिए है कि जिस मुस्लिम समाज को गुमराह करके वो वोट बैंक की तरह इस्तेमाल करती थी, आज वो मुस्लिम समाज जागरूक होकर modi सरकार, योगी सरकार के साथ तरक्की की सीढ़ियां चढ़ रहा है। इस बात से वो परेशान है और ये बयानबाजी ये उसी को दर्शाता है।
मंत्री जी, माना जाए कि जो तमाम मौलाना है, धर्मगुरु हैं, उलेमा हैं, वो इस फैसले का स्वागत कर रहे हैं मदरसों में योगा का?
देखिए, मदरसों के रिफॉर्मेशन के लिए सत्रह से अब तक जितने काम हुए, आम मुस्लिम समाज का जो भी हितैषी है उसने इसका समर्थन किया, सहयोग किया। और आप देखिए, किसे अच्छा नहीं लगेगा कि मदरसों में हम दीन इस्लाम के साथ साथ मैथ, साइंस, कंप्यूटर पढ़ाएं। किसे अच्छा नहीं लगेगा कि मदरसों का बच्चा भी स्पोर्ट्स एक्टिविटी में शामिल हो। किसे अच्छा नहीं लगेगा कि 18 तारीख को, 18 दिसंबर को जब पूरा हम, हम अल्पसंख्यक अधिकार दिवस मनाते हैं, उस दिन UTTAR PRADESH के पूरे मदरसों में साइंस एग्जीबिशन लगा। मदरसों के अंदर से क्रिएटिविटी आ रही है, मदरसे के बच्चे मुख्यधारा से जुड़ रहे हैं। हमने 2022-23 के जो मदरसे के टॉपर थे 21-22 में, हमने 2022 में जब मैं, माननीय मुख्यमंत्री जी ने मुझे अल्पसंख्यक कल्याण विभाग की जिम्मेदारी सौंपी, हमने मदरसा के टॉपर बच्चों को 40 बच्चों को एक एक लाख रुपए दिया, 9 बच्चों को इक्यावन हजार रुपए दिए, सभी को टैबलेट फोन दिया। ऐसा सपा सरकार में हुआ था क्या? नहीं हुआ था। हमने बच्चों को शिक्षा की तरफ प्रोत्साहित करने का काम किया, उनको आधुनिक शिक्षा से जोड़ने का काम किया, दीन इस्लाम के की जानकारी भी उन्हें हो और आधुनिक शिक्षा की भी जानकारी हो, इसके बारे में एक संतुलित हमने ये, मदरसों में सिस्टम बनाया और उससे आज लाभ लेके मदरसे का बच्चा मुख्यधारा से जुड़ रहा है। इस बात से Samajwadi party परेशान है, लेकिन Samajwadi party को परेशान होने की जरूरत नहीं है। मुसलमान जानता है कि उसके लिए क्या भला है, इसीलिए मुसलमान ने डबल इंजन की modi सरकार, योगी सरकार पे अपना भरोसा जताया है।
बहुत शुक्रिया मंत्री जी बात करने के लिए। UTTAR PRADESH सरकार में मंत्री दानिश आजाद अंसारी का साफ तौर पर कहना यह है कि Samajwadi party के लोग नहीं चाहते हैं कि मुस्लिम वर्ग जो है वो मुख्य धारा से जुड़े, इसलिए मदरसों पर योगा कराने को लेकर अनर्गल बयानबाजी कर रहे हैं। लखनऊ से वीडियो जर्नलिस्ट आशीष के साथ संदीप खेर, Bharat Samachar.